नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर। मित्रों, reet exam 2024-25 CET जो एग्ज़ाम होता है विभिन्न भर्तियों के लिए, साथ ही पटवार एग्ज़ाम 1st ग्रेड और 2nd ग्रेड की जो भर्ती है, इन सभी के लिए और अन्य भी जो भर्ती है जिसमें हिंदी व्याकरण के प्रश्न पूछे जाते हैं, सभी के लिए बेहद उपयोगी वीडियो लेकर आया हूं। टोटल प्रश्नों की संख्या यहाँ 38 है और इस पेपर में ये जो वीडियो है इसमें आपको संधि जो टॉपिक है, समास टॉपिक है, उपसर्ग टॉपिक है और जो प्रत्यय टॉपिक है, इन चार टॉपिक से ये प्रश्न आज हम हल करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देख करके जाइएगा। शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। देखिएगा पहला प्रश्न क्या पूछ रहा है, उच्छिष्ट शब्द का सही विच्छेद है। उच्च प्लस छिष्ट, उत प्लस छिष्ट, उत प्लस शिष्ट और उच्च प्लस शिष्ट। तो देखो उच्छिष्ट ये एक व्यंजन शब्द जो संधि है उसका ये शब्द है और अगर हम इसको अलग-अलग करें तो इसका संधि विच्छेद क्या होगा साथियों, उत प्लस शिष्ट क्या बनेगा, उत प्लस शिष्ट बराबर शब्द बन जाएगा उच्छिष्ट। ठीक है, पहले प्रश्न में तीसरा विकल्प आपका आंसर है। प्रश्न नंबर दो की ओर बढ़ेंगे। दूसरा प्रश्न, व्यंजन संधि का उदाहरण है परिष्कार, परमौषध, दुरुपयोग और तपोवन। तो देखो व्यंजन संधि के बारे में पूछा गया है। अगर हम बात करें तो तप है प्लस वन, दुह प्लस उपयोग, परम प्लस औषध, परम प्लस औषध, इसमें तो आपके सॉरी स्वर संधि हो रही है। दुरुपयोग और तपोवन, इनमें आपके कौन सी संधि हो रही है, विसर्ग संधि हो रही है। किंतु परिष्कार, परि प्लस कार, परि प्लस कार बराबर शब्द क्या बन जाएगा, परिष्कार बन जाएगा। और अगर आप सोच रहे हैं परि है प्लस कार, जी नहीं, परि के बाद विसर्ग लगता ही नहीं है, तो फिर आपका आंसर यदि परि के बाद में क्री धातु आ जाए तो विसर्ग नहीं लगेगा कभी भी। ये जो परिष्कार शब्द है इसमें कौन सी संधि है, व्यंजन संधि है। प्रश्न संख्या तीन की ओर बढ़ेंगे। दूसरे में पहला विकल्प सही है। तीसरा जो प्रश्न पूछ रहा है, रसोत्पत्ति, इस शब्द का संधि विच्छेद होगा। रस प्लस उत्पत्ति, रसो प्लस उत्पत्ति, रस प्लस उत्पत्ति, बड़ा वाला ऊ है यहाँ, ठीक है, और रसो प्लस उत्पत्ति, इसमें बड़ा वाला ऊ है। तो देखो रसोत्पत्ति ये स्वर संधि के अंतर्गत आता है रसोत्पत्ति शब्द, और इसका संधि विच्छेद करें तो रस प्लस उत्पत्ति, यहाँ साथियों बड़ा ऊ नहीं आएगा उत्पत्ति में, तो ए के बाद में क्या आ रहा है, ऊ आ रहा है, ए का बाद में ऊ आ रहा है, कौन सी संधि हो रही है यहाँ पर, गुण संधि हो रही है, और शब्द क्या बन रहा है, रसोत्पत्ति बन रहा है। पहला विकल्प आपके तीसरे प्रश्न का सही आंसर है। प्रश्न नंबर चार की ओर बढ़ेंगे। चौथा प्रश्न है, किस क्रमांक में सही संधि विच्छेद है? अधिक्षण बराबर अधि प्लस शिक्षण, अभिप्सित बराबर अभि प्लस इप्सित, प्रौढ़ प्र प्लस ऊढ़ और निरीह निह प्लस ई है। तो साथियों प्रश्न संख्या चार का कौन सा विकल्प आपको सही संधि विच्छेद दर्शा रहा है? मित्रों अधि प्लस इक्षण, अधिक्षण जो शब्द बनेगा इसमें बड़ा वाला ई आएगा तो ये गलत। अभी प्लस इप्सित जो बनेगा इसमें भी बड़ा वाला ई आएगा, ये भी गलत। प्र प्लस ऊढ़ बराबर शब्द प्रौढ़ बनता है, बिल्कुल सही है ये। और निरीह नी प्लस ई है, ई बड़ा आएगा यहाँ पर ई, तो ये भी गलत हो जाता है। चौथे प्रश्न में तीसरा विकल्प आपका आंसर है। प्रश्न नंबर पांच की ओर बढ़ते हैं। प्रत्यर्पण का संधि विच्छेद होगा प्रत्यय प्लस अर्पण, प्रति प्लस अर्पण, प्रत्यय प्लस अर्पण और प्रति प्लस अर्पण। तो मित्रों प्रश्न संख्या पांच का आंसर देख लेते हैं। प्रत्यर्पण में कौन सी संधि हो रखी है? यण संधि। और इसका संधि विच्छेद क्या होगा? प्रति प्लस अर्पण बराबर ई का बन जाएगा ये, तो शब्द क्या बनेगा? प्रत्यर्पण। दूसरा विकल्प पांचवें प्रश्न का आंसर है। प्रश्न नंबर छह की ओर बढ़ेंगे। इनमें से एक पद में संधि तथा समास दोनों हैं, किसमें? दिन रात, पंचवटी, चंद्रमुखी और रामानुज। तो देखो समास तो चारों में ही है, अब आपको ये देखना है कि संधि कहाँ हो रखी है। भाई दिन रात, पंचवटी, चंद्रमुखी, इनमें कोई संधि नहीं है, लेकिन रामानुज, राम प्लस अनुज बराबर शब्द क्या बन जाएगा? रामानुज। दीर्घ संधि हो है साथियों इसमें, और इसमें समास भी है। प्रश्न संख्या छह में चौथा विकल्प आपका आंसर है। प्रश्न संख्या सात की ओर बढ़ते हैं। सातवां प्रश्न है, इनमें से स्वर संधि से बना पद है तल्लीन, विच्छेद, शरतचंद्र और दीक्षांत। देखो स्वर संधि, स्वर संधि की बात करेंगे, इसमें एक ही विकल्प ऐसा है जिसमें स्वर संधि है और वो कौन सा है? चौथा विकल्प। दीक्षांत शब्द का विच्छेद होगा दीक्षा प्लस अंत बराबर शब्द क्या बनेगा? दीक्षांत। दीर्घ संधि हो रखी है साथियों प्रश्न नंबर सात के चौथे विकल्प में, यह आपका आंसर है चौथा ही विकल्प। दीर्घ संधि किसका भेद है? स्वर संधि का भेद है। प्रश्न नंबर आठ की ओर बढ़ेंगे। आठवां प्रश्न क्या पूछ रहा है? संगत शब्द का सही संधि विग्रह है सम प्लस गत, सम प्लस गत, सन प्लस गत और सन प्लस गत। अब दोनों जगह क्या है, एक तो यहाँ पर हलंत लगा हुआ है, यहाँ हलंत नहीं है, फिर यहाँ हलंत नहीं है, यहाँ हलंत लगा हुआ है। तो मित्रों संगत, इसका संधि विग्रह करेंगे, संधि विच्छेद करेंगे, संधि विग्रह क्या? तो देखो संगत का विच्छेद होगा सम प्लस गत क्या बनेगा? सम प्लस गत बराबर शब्द क्या बन जाएगा? संगत। कौन से विकल्प में दे रखा है? पहले विकल्प में। पहला विकल्प आठवें प्रश्न का आंसर है। प्रश्न नंबर नौ की ओर बढ़ते हैं। नौवां प्रश्न पूछ रहा है, क्रमधारय समास का उदाहरण नहीं है। अभी तक हमने संधि के प्रश्न देखे थे, अब आपके समास के प्रश्न शुरू हो गए। परमाणु, चतुरानन, सदाशय और भवसागर। तो मित्रों क्रमधारय समास जिसमें क्या बताई जाती है? विशेषता बताई जाती है और तीसरा अर्थ यहाँ नहीं निकलता है या फिर तुलना की जाती है किसी चीज की किसी से। तो देखो परमाणु, परम है जो अणु, चतुरानन चार है आनंद जिसके, तो चार है आनंद जिसके, तीसरा अर्थ निकल रहा है यहाँ पर तो साथियों, तो फिर ये बहुव्रीहि का उदाहरण हो जाता है। चतुरानन शब्द जो है इसमें कौन सा समास है? बहुव्रीहि, न कि क्रमधारय। प्रश्न नंबर नौ में दूसरा विकल्प आपका आंसर है। प्रश्न नंबर दस की ओर बढ़ेंगे। दसवां प्रश्न पूछ रहा है, मृत्यु को उन्मुख समास विग्रह हेतु उपयुक्त सामासिक पद है। मृत्युन्मुख, मृत्योन्मुख, मृत्युन्मुख और मृतोन्मुख। देखो पहले और तीसरे विकल्प में क्या अंतर है? मात्रा का। अब अगर हम देखें तो मृत्यु को उन्मुख, साथियों यहाँ पर कर्ता ने कर्म को, कर्म तत्पुरुष समास का ये उदाहरण है और इसका सामासिक पद बनेगा मृत्यु उन्मुख, मृत्यु प्लस उन्मुख बराबर मृत्यु में बड़े उ की मात्रा हो जाएगी क्योंकि दीर्घ संधि हो रही है ना, इस वजह से। पहला विकल्प आपके दसवें प्रश्न का सही आंसर है, तीसरा नहीं। पहला विकल्प आंसर रहेगा दसवें प्रश्न में। प्रश्न संख्या ग्यारह को देखेंगे। कन्यादान समस्त पद का उपयुक्त विग्रह है। कन्या को दान, कन्या के लिए दान, कन्या का दान और कन्या पर दान। देखो कन्यादान शब्द का प्रयोग कहाँ होता है? शादी विवाह में। जो शादी ब्याह होते हैं इनमें कन्यादान शब्द का प्रयोग हम अक्सर सुनते हैं। अब उसमें कन्यादान की भाई उसने यार कन्यादान किया, कन्यादान किया मतलब कन्या का दान किया, कन्या को दान नहीं कन्या का दान किया। तीसरा विकल्प आपके ग्यारहवें प्रश्न का आंसर है। बारहवें प्रश्न में देख लेते हैं, यज्ञ वेदी में समास का नाम बताइए। कर्म तत्पुरुष, करण तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष और अपादान तत्पुरुष। तो भाई यज्ञ वेदी, इसका यदि हम समास विग्रह करेंगे तो फिर आसानी से पहचान भी सकेंगे कि तत्पुरुष का कौन सा भेद है। तो यज्ञ वेदी का विग्रह होता है यज्ञ के लिए वेदी। क्या होता है? यज्ञ के लिए वेदी, बराबर शब्द बनेगा यज्ञ वेदी। अब के लिए कारक चिन्ह किसका होता है? संप्रदान का। तो संप्रदान तत्पुरुष का ये उदाहरण है। बारहवें प्रश्न में तीसरा विकल्प आपका आंसर है। तेरहवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। तेरहवें प्रश्न में क्या पूछा गया है साथियों? निम्न में से कौन सा क्रमधारय समास का उदाहरण नहीं है? महापुरुष, युद्ध भूमि, श्वेत पत्र और कृष्ण मेघ। इनमें से जो क्रमधारय समास का उदाहरण आपको नहीं लगता है। तो महापुरुष, महान है जो पुरुष, क्रमधारय। श्वेत पत्र, श्वेत है जो पत्र, श्वेत मतलब सफेद। कृष्ण मेघ, काले हैं जो बादल, मेघ मतलब बादल, तो तीनों ही क्रमधारय समास है। लेकिन युद्ध भूमि, युद्ध के लिए भूमि, युद्ध भूमि, तत्पुरुष समास का ये उदाहरण है मित्रों। तेरहवें प्रश्न में दूसरा विकल्प आपका क्रमधारय समास का उदाहरण नहीं है, तो ये आपका आंसर रहेगा दूसरा विकल्प। प्रश्न नंबर चौदह की ओर बढ़ेंगे। वनवासी शब्द में समास है क्रमधारय, तत्पुरुष, द्विगु और द्वंद्व। तो वनवासी, वन में वास करने वाला क्या कहलाता है? वनवासी। तो यहाँ पर अगर हम देखें मित्रों, वन में वास करने वाला, तो यहाँ पर साथियों ये वन में मतलब तत्पुरुष समास का ये उदाहरण है। चौदहवें प्रश्न में दूसरा विकल्प सही है। प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर बढ़ेंगे। पंद्रहवां प्रश्न पूछ रहा है, निम्नलिखित में से द्विगु समास कौन से शब्द में है? पुरुष सिंह, आजीवन, सप्ताह और भूदान। तो देखो भूदान, भू का दान संबंध का के कि संबंध तत्पुरुष का है ये तो। आजीवन, आजीवन मतलब जीवन भर, ये अव्ययी भाव का है। पुरुष सिंह, जो पुरुष सिंह के समान हो, ये क्रमधारय का है। सप्ताह है, सात दिनों का समूह। तो साथियों ये आपके किसका उदाहरण है? द्विगु समास का। द्विगु समास में प्रथम पद कैसा होता है? संख्यावाची होता है। तीसरा विकल्प आपके पंद्रहवें प्रश्न का आंसर है। प्रश्न नंबर सोलह को देखेंगे। सोलहवां प्रश्न देखिएगा, द्विगु समास का लक्षण नहीं है। पूर्व पद का संख्यावाचक होना, संख्या द्वारा समूह का बोध होना, विग्रह करने पर समूह शब्द प्रयुक्त होना, दोनों पदों की प्रधानता होना। तो देखो जो द्विगु समास का उदाहरण नहीं है वो मतलब उदाहरण क्या, सॉरी, जो द्विगु समास का लक्षण नहीं है वो देखेंगे। द्विगु समास की बात करें तो इसमें पूर्व पद संख्यावाचक होता है, सही है, संख्या द्वारा समूह का बोध होता है, विग्रह करने पर समूह शब्द प्रयुक्त होता है और दोनों पदों की प्रधानता, ये द्विगु समास का लक्षण नहीं है। दोनों पदों की प्रधानता तो किसका लक्षण है? द्वंद्व समास का लक्षण है। प्रश्न नंबर सोलह में चौथा विकल्प आंसर होगा। सत्रहवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सत्रहवां प्रश्न है, कहाँ चले तुम राम नाम का पीताम्बर तन पर डाले, रेखांकित शब्द में कौन सा समास है? बहुव्रीहि है, तत्पुरुष है, अव्ययी भाव है या क्रमधारय है? तो देखो पीताम्बर पे रेखांकित, अब सिर्फ रेखांकित शब्द ही यहाँ जो है वो पीताम्बर है। आप ये सोच ले कि यार पीले हैं अंबर जिसके अर्थात विष्णु जी, तो ये तो बहुव्रीहि का उदाहरण हो गया। जी नहीं, बहुव्रीहि पे आप जाते हो तो गलत है, क्योंकि कहाँ चले तुम राम नाम का पीताम्बर, कहाँ चले तुम राम नाम के पीले अंबर तन पर डाले, और पीले अंबर मतलब ये क्रमधारय में आएगा फिर, तो फिर आपके ये चौथा विकल्प जो है सत्रहवें प्रश्न का सही आंसर होगा। अठारहवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे।
अब देखो क्रम, संधि के प्रश्न देख लिए, समास के प्रश्न भी हमने देख लिए, अब हम उपसर्ग के प्रश्न देखेंगे साथियों। तो अठारहवां प्रश्न जो है वो है उपसर्गों का प्रयोग होता है स्वतंत्र रूप से, स्वतंत्र रूप से नहीं, संधि की तरह और समास की तरह। तो उपसर्गों का प्रयोग संधि व समास की तरह नहीं होता है, बल्कि साथियों उपसर्गों का प्रयोग ना ही स्वतंत्र रूप से होता है, बल्कि उपसर्ग किसी धातु में या शब्द में जुड़ते हैं तो इनका प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं किया जाता है। अठारहवें प्रश्न में दूसरा विकल्प आपका आंसर है। प्रश्न नंबर 19 की ओर बढ़ेंगे। उन्नीसवां प्रश्न है, अधिष्ठाता शब्द में सही उपसर्ग है अधिक, अधि, अई और उन। तो मित्रों अधिष्ठाता जो शब्द है इसमें अगर हम देखें उपसर्ग तो कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? अधि उपसर्ग इसमें लगा हुआ है। दूसरा विकल्प आपके 19वें प्रश्न का आंसर है। प्रश्न नंबर 20 की ओर बढ़ेंगे। देखो किसी प्रश्न में अगर कोई डाउट लगे तो कमेंट बॉक्स में आप अपना सजेशन हमें दे सकते हैं साथियों, और कोई प्रश्न पूछना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट प्रश्न, अ, कमेंट करके आप प्रश्न पूछ सकते हैं। अच्छा लगे वीडियो लाइक शेयर करके जाइएगा, और चैनल पर नए हो तो रेगुलर निःशुल्क क्लासेज के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। संस्कार शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? संस, सन, सम्स और सम। तो देखो संस्कार, इसका विच्छेद करके देखेंगे तो आसानी से उपसर्ग इसका निकाल सकते हैं। इसका विच्छेद होगा सम प्लस कार, सम प्लस कार बराबर शब्द क्या बनेगा? संस्कार। यहाँ पर मैं, अ, कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? सम उपसर्ग लगा हुआ है, जो कि कौन से विकल्प में है? चौथे विकल्प में। तो बीसवें प्रश्न में चौथा विकल्प आपका सही आंसर है। नेक्स्ट 21 की ओर बढ़ेंगे। देखिएगा 21 है, इनमें से उपसर्ग रहित शब्द है उज्जवल, न्यून, विधान और त्र्यंबक। देखो उपसर्ग रहित मतलब जिसमें उपसर्ग नहीं लगा हुआ है, तो उत प्लस ज्वल बराबर शब्द क्या बन जाएगा? उज्जवल लगा हुआ है। न्यून, नी प्लस ऊन, नी उपसर्ग लगा हुआ है। विधान, वी प्लस धान, वी उपसर्ग लगा हुआ है। तो इनमें तो उपसर्ग लगा हुआ है, लेकिन त्र्यंबक जो शब्द है इसमें कोई उपसर्ग नहीं लगा हुआ है। अतः 21 में चौथा विकल्प आपका आंसर है। प्रश्न नंबर 22 की ओर बढ़ेंगे। बाईसवां प्रश्न है, उत्थान शब्द में उपसर्ग है उत, उत, उता और उ। तो देखो उत्थान शब्द में आपको क्या बताना है, कौन सा उपसर्ग इसमें लगा हुआ है। मित्रों उत्थान जो शब्द है इसमें उत उपसर्ग लगा हुआ है। दूसरा विकल्प आपके बाईसवें प्रश्न का आंसर है। नेक्स्ट 23 की ओर बढ़ेंगे। तेईसवां प्रश्न है, किस शब्द में नी उपसर्ग नहीं है? न्यून, निकाय, निवेदन और निर्देशक। देखो जिसमें नी उपसर्ग नहीं है। नी प्लस ऊन बराबर न्यून है इसमें तो, नी प्लस काय बराबर शब्द निकाय, नी प्लस वेदन बराबर शब्द निवेदन, और निर्देशक में नी उपसर्ग नहीं है बल्कि निर उपसर्ग है। कौन सा उपसर्ग है? निर उपसर्ग है साथियों, न कि नी। विकल्प नंबर जो चार है इसमें नी नहीं निर उपसर्ग है, अतः तेईसवें प्रश्न में चौथा विकल्प आपका आंसर होगा। प्रश्न नंबर चौबीस की ओर बढ़ेंगे। ट्वेंटी फोर, एक कम, क्या लिखा हुआ है? एक कम के लिए प्रयुक्त होने वाला उपसर्ग है उन, अन, न और बिन। तो देखो एक कम, जैसे उन्नीस, उनतीस, उनचालीस, उनपचास, उनसठ, उनसत्तर, उन्यासी, ठीक है। अब यहाँ तक जो शब्द आते हैं इसमें उन उपसर्ग लगा होता है और इसका अर्थ क्या होता है? एक कम। उन्नीस का मतलब क्या होता है? बीस में एक कम, तो उन का जो है ये इसका अर्थ होता है एक कम। पहला विकल्प आपके ट्वेंटी फोर का सही आंसर है। ट्वेंटी फाइव को देखेंगे, पच्चीसवां प्रश्न, इनमें से किस शब्द में परा उपसर्ग है? पराकाष्ठा, पराधीन, परायण, पराश्रित। तो देखो जिसमें परा उपसर्ग है उसका आपको चयन करना है। मित्रों पराधीन को देखें तो पराधीन में तो पर प्लस अधीन, दूसरों के अधीन, पर है इसमें न कि परा। पराश्रित, पर प्लस आश्रित, दूसरों पर आश्रित, इसमें भी कौन सा उपसर्ग है? पर है, ये भी आंसर नहीं है। परायण या पराकाष्ठा, तो मित्रों पर प्लस अयन, क्या शब्द होता है? पर प्लस अयन। यहाँ पर कौन कौन सी संधि हो रही है? एक तो आपके संधि हो रही है दीर्घ और एक संधि हो रही है आपके व्यंजन। परायण शब्द इससे बनता है, इसमें भी पर उपसर्ग है। बाकी पराकाष्ठा जो शब्द है परा प्लस काष्ठा, ये बिल्कुल इसमें परा उपसर्ग लगा हुआ है। पहला विकल्प आपके पच्चीसवें प्रश्न का आंसर है। ट्वेंटी सिक्स को देखेंगे, छब्बीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किस शब्द में दो से अधिक उपसर्ग है? व्याकरण, दुर्व्यवहार, समन्वय और पर्यावरण। दो से अधिक होना चाहिए, दो नहीं दो से अधिक। तो देखो हम देखेंगे पर्यावरण, परि प्लस आ प्लस वरण बराबर शब्द बनेगा पर्यावरण। तो परि है, आ है, दो ही है इसमें। सम प्लस अन प्लस वे, इसमें भी दो ही है। दुर्व्यवहार, दुर प्लस वी प्लस अव प्लस हार, बिल्कुल इसमें दुर भी है, वी भी है, अव भी है, हार इसमें मूल शब्द है। तो यहाँ दूसरा जो विकल्प है इसमें दो से अधिक मतलब तीन उपसर्ग लगे हुए हैं। दूसरा विकल्प 26 का सही आंसर है। बाकी व्याकरण जो है we plus आ प्लस करण, इसमें भी दो ही है, तो फिर ये भी आपका आंसर नहीं है। दूसरा ही विकल्प 26 का सही आंसर है। 27 की ओर बढ़ेंगे, सत्ताईसवां प्रश्न देख लेते हैं।
इनमें से किस शब्द में परा उपसर्ग नहीं है? पराधीन, पराभव, परामर्श और पराजय। परा उपसर्ग नहीं है भाई, इसका तो आंसर मैंने एक क्वेश्चन पहले ही बताया था। पराधीन, पर प्लस अधीन बराबर शब्द क्या बना? पराधीन। मित्रों इसमें पर है न कि परा। विकल्प नंबर पहला आपके 27 का सही आंसर है। बाकी पराभव, परामर्श और पराजय, इन तीनों में परा उपसर्ग लगा हुआ है। अट्ठाईसवें प्रश्न की ओर देखेंगे। प्रश्न नंबर 28 को प्रति उपसर्ग के योग से बना शब्द है। प्रतिकर, प्रत्याशा, परीक्षा और प्रयोग। देखो प्रयोग में तो प्र लगा हुआ है, परीक्षा में परी लगा हुआ है, प्रत्याशा में प्रति लगा हुआ है और प्रति का प्रतिकर इसमें तो कोई नहीं है। अब प्र, क्या पूछा है? प्रति, तो प्रति प्लस आशा बराबर शब्द क्या बनेगा? प्रत्याशा। बिल्कुल दूसरा जो विकल्प है इसमें प्रति उपसर्ग लगा हुआ है साथियों, प्रति उपसर्ग के योग से ये शब्द बना है। तो दूसरा विकल्प अट्ठाईसवें प्रश्न का आंसर है। 29 की ओर बढ़ेंगे। इन प्रत्यय से निर्मित शब्द है। अब ये प्रत्यय वाले क्वेश्चन आने लग गए। अब हमने संधि के प्रश्न किए, समास के प्रश्न किए, उपसर्ग के प्रश्न भी हमने हल कर लिए। अब हम प्रत्यय से निर्मित शब्द मतलब प्रत्यय वाले प्रश्न हल करेंगे। तो इन प्रत्यय से निर्मित शब्द है नाइन, पंडिताइन, कुलीन और ठकुराइन। देखो ठकुराइन में तो आइन लगा हुआ है, पंडिताइन में भी आइन लगा हुआ है, नाइन इन जो है वो बड़ा पूछा गया है, यहाँ छोटा है तो ये भी गलत है। अब कुलीन, कुल प्लस इन, कुल प्लस इन बराबर शब्द बनेगा कुलीन। तीसरा विकल्प है इसमें इन प्रत्यय लगा हुआ है, तो उनतीसवें प्रश्न में तीसरा विकल्प आपका आंसर है। प्रश्न को देखेंगे, लुटेरा शब्द का सही विभाजन है। लूट प्लस एरा, लुट प्लस एरा, लुट प्लस एरा और लूट प्लस एरा। देखो यहाँ इसमें हलंत है, इनमें हलंत नहीं है, इसमें छोटी उ, उ, इसमें बड़े उ की, इसमें छोटे उ की मात्रा है। तो लुटेरा जो शब्द है अगर हम देखें तो मित्रों लूट तो जो शब्द है इसमें बड़े उ की मात्रा होती है और एरा, लूट प्लस एरा इस प्रकार से होता है। कौन से विकल्प में दे रखा है? पहले विकल्प में। ये इसका सही विभाजन है, पहला विकल्प इकतीसवें प्रश्न का आंसर है। बत्तीसवें प्रश्न को देखेंगे, मानवीय शब्द में प्रत्यय है अनीय, ईय, ईय या कोई नहीं, तो कोई नहीं को तो आप हटा दो। मानवीय में अनी कोई प्रत्यय नहीं है, ई है या फिर ई बड़ा वाला। तो मित्रों मानव प्लस ई है, बड़े ई की मात्रा लग रही है, बड़ा ई वाला जो है इसमें प्रत्यय लगा हुआ है। बत्तीसवें प्रश्न में तीसरा विकल्प आपका आंसर है। प्रश्न संख्या तैंतीस की ओर बढ़ेंगे। निम्नलिखित शब्दों में इष्ट प्रत्यय किस शब्द में लगा है? अनिष्ट, बलिष्ठ, वरिष्ठ और गरिष्ठ। तो भाई जिसमें इष्ट प्रत्यय लगा हुआ है वो आपको प्रश्न संख्या तैंतीस में देखना है। यहाँ तो साफ साफ दिख रहा है गरिष्ठ, वरिष्ठ, बलिष्ठ में तो ठ लगा हुआ है, अनिष्ट में ही है, तो फिर पहला वाला ही विकल्प आपके तैंतीसवें प्रश्न का आंसर है। प्रश्न नंबर चौंतीस को देख लेते हैं।
निम्न में से किस शब्द में प्रत्यय है? लाघव, धूर्त, नाव और कमर। अब आपको जहां लगे कि यार इस शब्द में प्रत्यय, तीन शब्दों में कोई प्रत्यय नहीं है, सिर्फ एक ही शब्द में प्रत्यय है। धूर्त, नाव और कमर, इनमें कोई प्रत्यय नहीं है साथियों, बल्कि लाघव जो शब्द है, लघु प्लस ए बराबर शब्द क्या बनेगा? लाघव, ए प्रत्यय इसमें लगा हुआ है। चौंतीसवें प्रश्न में पहला विकल्प आपका आंसर है। प्रश्न नंबर पैंतीस की ओर बढ़ेंगे। अतिथि शब्द में ए प्रत्यय जोड़ने पर बनने वाला शब्द होगा अतिथि, आतिथेय, अतिथेय और आतिथ्य। भाई अतिथि प्लस ए अगर हम जोड़ेंगे तो शब्द बनेगा आति आतिथेय। क्या बनेगा? आतिथेय। दूसरा विकल्प आपके पैंतीसवें प्रश्न का आंसर है। प्रश्न नंबर छत्तीस की ओर बढ़ेंगे साथियों। लड़का शब्द में प्रत्यय जोड़ने पर भाववाचक संज्ञा बनेगी लड़कापन, लड़के, लड़कपन और लड़त्व। देखो अगर हम लड़का शब्द में प्रत्यय जोड़े तो यहाँ पर क्या जुड़ेगा? लड़का प्लस पन बराबर लड़कापन नहीं होता है, शब्द क्या होता है? लड़कपन, क्योंकि ये भाववाचक संज्ञा है। तीसरा, बाकी ये भाववाचक संज्ञा है ही नहीं। छत्तीसवें प्रश्न में तीसरा विकल्प आपका आंसर है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ देखिएगा प्रश्न नंबर थर्टी सेवन है, निम्न में से किस शब्द में प्रत्यय का अशुद्ध प्रयोग है? आरोग्यता, रुग्णता, वेदता और तीव्रता। तो देखो तीव्र प्लस ता बराबर तीव्रता ता सही है इसमें, तो वेद प्लस ता इसमें भी ता सही है, रुग्ण प्लस ता इसमें भी ता सही है। अब आरोग्यता, आरोग्यता नहीं होता है, आरोग्य होता है साथियों। देखो आ प्लस रोग प्लस ये प्लस ता, इस प्रकार से ये शब्द इन्होंने बना रखा है। तो ये और ता दोनों भाववाचक प्रत्यय जो एक साथ कभी भी नहीं आते। जैसे मधुरता, माधुर्य दोनों शब्द है, लेकिन माधुर्यता गलत है। उसी प्रकार आरोग्य जो शब्द है ये शब्द है बिल्कुल शुद्ध है, लेकिन आरोग्यता ये शुद्ध गल, ये जो शब्द है ये शुद्ध नहीं है, गलत है ये। तो इस प्रकार सैंतीसवें प्रश्न में पहला विकल्प आपका आंसर है। ये कंप्लीट होता है आपके हिंदी का ये टेस्ट। कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, और कितने प्रश्नों को आपने सैंतीस में से सही किया है जरूर ये भी कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलेंगे साथियों कल अगले वीडियो में। धन्यवाद सभी का।